here is a question calculate the osmotic pressure in Pascal exerted by a solution prepared by dissolving one gram of polymer of molar mass one leg 85,000 in 450 ml of water at 2320 37 degree Celsius the students यहां पर आपको osmotic pressure calculate करना है वो भी किसके अंदर Pascal में calculate करना है कोई बात नहीं कर लेंगे सेकेंड चीज यहां पर और बोला है कि one gram polymer जिसका molar mass है one leg 85,000 उसको आपने 450 ml water के अंदर क्या क्या है 370 degree Celsius पर dissolve क्या है तो चले स्टार्ट करते हैं फॉर्मॉला क्या क्या है पाइस इकल टू सी आर टी यहर पाइट मेंस पॉस्मोडिक प्रेशर ओके दैन सी सी मेंस concentration concentration मेंस नंबर ओफ मोल्स अवसलिट आर डिजोल्ड इन वन लिटर सोलिशन इंडारेक्ली इट वह यह कहना चाहता है कि पूछ रहा ठीक है तो नंबर ओफ मोल्स अवसलिट अपन वॉल्म इंटू आर इंटू टी ओके नंबर ओफ मॉल्स अवसलिट हम कैसे कले करें गे गीवन मास अपन मोलर मास देखिए पोलीमर का गीवन मस कितना है वन ग्राम मोलर मास कितना है वन लेक ऐटी फाइट है गा वन अपन पॉइंट फॉर फाइड लीटर नव नेक्स नेश्ट क्या पुछा है हम से आर आर क्या होता है रियल गर्स कॉंस्टेंट क्या विलोगी एट पॉइंट पॉइंट्री पावर थ्री पास्कल लीटर कैल्विन इनवर्स इंटू मोल इनवर्स ओके ये इसकी कैल्विन होगा ओके स्टेंट नव अब इन्हें हमें कैल्कुलेट करना है जब आप इन्हें कैल्कुलेट करोगे तो आपका स्वेली कितने हागी 30.98 पास्कल इट मिन्स एप्रोफ 31 पास्कल तो हीर इस देयोर आंसर तो स्टूरस क्या क्या हमने हमें ऑस्मोडिक प्रेशर क कैल्कुलेट करना था ओस्मोडिक प्रेशर का फॉर्मुला में पता है क्या होता है पाई इस एकल टू सी रटी सी मिन्स कंसेंट्रेशन इट मेंस नंबर आप मोल्स आप सॉल्यूट आर प्रेजिंट इन वालिटर में कर दिया कितना हो गया 0.45 लिटर आर की वेल्यू हमें 314 into 10 to the power 3 pascal liter into kelvin inverse mole inverse into temperature 37 degree celsius kelvin में कर नवट का कितना हो गया 310 kelvin इस पूरी क्वेशन को सॉल्ल किया तो पाई की वोली कितना ही 31 pascal here is your answer